नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल edutuber dev पर। तो दोस्तों, 3rd grade transfer के बारे में लगातार अपडेट टू अपडेट जारी हो रही है और वो सारी ऑथेंटिक अपडेट हम आप तक लेकर हाजिर हो रहे हैं एवरी सिंगल और एवरी सेकेंड डे। और दोस्तों, उसमें अब लेटेस्ट अपडेट ये निकल के आ रही है कि तबादलों का रोड मैप क्या रहेगा और सिक्स डी सेटअप क्या है दोस्तों, वो भी जानेंगे। और इसके साथ साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि जो शिक्षा मंत्री है गोविंद सिंह डोटासरा, वो एक दिन तो ये बयान देते हैं कि हम बिल्कुल ऑथेंटिक रूप से, बिल्कुल तरीके से नियम अनुसार, कानून अनुसार जो है ट्रांसफ़र करने वाले हैं, और दूसरे ही दिन उनका ऐसा बयान आता है। अब वो बयान क्या है जो इसके बिल्कुल विपरीत है, इस Video में आपको पता चलने वाला है। तो दोस्तों, सबसे पहले तबादलों के रोड मैप की बात करेंगे कि शिक्षा विभाग की ओर से पंचायत राज के शिक्षकों को दूसरे सेटअप में जाने के नियमों में जो है बदलाव किया गया। अब पंचायती राज वाले जो है वो माध्यमिक शिक्षा वाले में जाएंगे, जो आपके पता है कि सेकेंडरी या सीनियर सेकेंडरी में जो 3rd grade teacher होते हैं उसकी बात कर रहे हैं। तो इस चेंज को क्या बोलते हैं दोस्तों, सिक्स डी सेटअप बोलते हैं। मतलब एक तरीके से पंचायती राज व्यवस्था से जो है पंचायती राज जो शिक्षण जो व्यवस्था है उससे चेंज होकर माध्यमिक शिक्षण में चले जाना, तो इसको बोलते हैं सिक्स डी सेटअप। जो एक तरीके से आपके फिर पेमेंट वगैरह में भी चेंजेस होते हैं क्योंकि सारा केंद्र वगैरह ही उसमें बदल जाता है। फिर देखिए, प्रदेश में उच्च प्राथमिक विद्यालय यानी कि जो आठवीं तक के स्कूल हैं उनको साढ़े तीन सौ से अधिक और माध्यमिक में क्रमोन्नत किया जा रहा है। तो इन स्कूलों में अब तक प्रारंभिक शिक्षा का स्टाफ लगा हुआ है। ऐसे में विभाग की ओर से प्रारंभिक शिक्षा के स्टाफ को काउंसलिंग के जरिए दूसरे स्कूलों में भेजा जाएगा और फिर माध्यमिक वाले इसमें आ पाएंगे। तो ये थोड़े से चेंजेस हैं, मतलब कोई इतना बड़ा चेंज नहीं है कि चलो बस सब मतलब दूसरे राज्य से अभ्यर्थी आ रहे हैं, बट ज़रूर एक वो माध्यमिक शिक्षा का और प्राथमिक शिक्षा का थोड़ा सा चेंज रहता है। अब देखिए, विभाग की ओर से तृतीय श्रेणी में आवेदन करने वाले शिक्षकों की श्रेणी और जिलेवार छंटनी कराई जा रही है। इसके बाद ही स्थिति साफ होगी। तो सबसे पहले जो दिव्यांगजन हैं उनको जो है दिया जाएगा वहाँ पे मौका, फिर जो अपने महिला अभ्यर्थी उनको मौका दिया जाएगा, उसके बाद सबसे जो फिट अभ्यर्थी हैं उनको मौका दिया जाएगा। तो बिल्कुल जैसे आपके ज्वाइनिंग के टाइम नहीं होता जब आप नौकरी लगते हो नए नए, तो ज्वाइनिंग के टाइम भी यही प्रोसेस अपनाई जाती है कि सबसे पहले दिव्यांगजनों को नज़दीक से नज़दीक स्कूल दो, फिर महिलाओं को दो, और फिर जो जगह बच गई वो चाहे आप टॉपर भी हो तो आपको दूर ही दी जाती है। तो फिर वो सारी चीज़ें इसमें भी रहने वाली हैं। और देखिए, अब Dark Zone से आने वाले अड़तीस हज़ार से ज़्यादा है, मतलब जो Dark Zone के मैंने आपको ज़िले बताए दस ग्यारह ज़िले हैं लगभग, तो उनसे बाहर जाने वाले जो बाकी सारे ज़िले हैं राजस्थान के, तो उनमें जाने वाले अभ्यर्थी अड़तीस हज़ार है, लेकिन बाहर सारे ज़िलों से Dark Zone में जाने वाले बहुत कम हैं। तो इसके लिए भी सरकार कोई न कोई नीति ज़रूर बनाएगी, नहीं तो फिर ज़िले लेवल पे करनी पड़ेगी रीट को, क्योंकि <laughs> अगर ऐसा नहीं करते हैं तो एक तरफ तो सौ पद होंगे और दूसरी तरफ पूरे पाँच हज़ार होंगे। तो आप समझ सकते हो कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो ये सारी चीज़ें किस में देखी जाएंगी, ये सारी चीज़ें जो है नई ट्रांसफ़र जो पॉलिसी बनेगी उसके अंतर्गत ये चीज़ें समझ आ जाएंगी। अब देखिए, शिक्षा राज्य मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा के गृह जिले सीकर के आठ हज़ार से अधिक शिक्षकों ने तबादले के लिए आवेदन किया, लेकिन सीकर में कितने पद है? सात सौ है। तो अगर वो सात सौ ट्रांसफ़र से भर देते हैं तो भी रीट तक तो सौ दो सौ ही पद आएंगे जैसे मैंने बताया, लेकिन उधर कितने खाली हो जाएंगे तो आप समझ सकते हो आठ हज़ार है तो मतलब वहाँ तो हज़ार हज़ार पद खाली हो जाएंगे। तो एक तरफ सौ पद होंगे, दूसरी तरफ हज़ार से पाँच हज़ार पद होंगे, तो ये अंतर ना हो जाए, इसीलिए Dark Zone से हर कोई जो है बाहर जाना चाहता है, वापस अंदर कोई नहीं जाना चाहता। लेकिन सरकार इन चीज़ों को कभी जो है फेवर में इन चीज़ों के नहीं रहेगी, नहीं तो फिर रीट का आयोजन फिर वही आर टेट की तरह जिले लेवल पे फिर जो पंचायती राज शिक्षण व्यवस्था वो सारी चीज़ें होंगी, जिले लेवल पे अलग अलग 3rd grade teacher भर्ती होगी, पहले आर टेट हो हुआ करेगी। अब आपको पता है कि जो है प्रारंभिक शिक्षा वालों को माध्यमिक शिक्षा में एक तरीके से काउंसलिंग के माध्यम से भेज देना, ये हो गया आपके सिक्स डी सेटअप, मिनिमम जो है तीन साल तो इसमें होने चाहिए। अब देखिए उधर डोटासरा क्या कह रहे थे कि बिल्कुल हम नियमानुसार जो है इसमें चेंजेस करने वाले हैं। अब देखिए इनका ये सबसे पहले बयान कि हमारी सरकार ने पहली बार शिक्षा विभाग में ऑनलाइन आवेदनों के आधार पर तबादलों का काम शुरू किया। लगभग पचासी हज़ार 3rd grade जो है हम ट्रांसफ़र के लिए हमने आवेदन लिए हैं, इसीलिए विभाग की ओर से गाइडलाइन बनाई जा रही। तो यहाँ ये कह रहे हैं बिल्कुल नियमानुसार हम लोग जो है ट्रांसफ़र करने वाले हैं। अब देखिए उधर इनका क्या बयान आया है, इधर इन्होंने ये कहा कि सीकर लक्ष्मणगढ़ के शिक्षकों के चौबीस घंटे में तबादला हम करा देंगे, ऐसा इन्होंने कहा। देखिए शिक्षा राज्य मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा पर एक बार फिर अपने बड़बोल के चलते वो घिर गए हैं। अपने विधानसभा क्षेत्र के एक कार्यक्रम में डोटासरा ने कहा कि लक्ष्मणगढ़ सीकर के जो, अब लक्ष्मणगढ़ इनका एमएलए क्षेत्र में बता दूं कि जो वरिष्ठ अध्यापक, व्याख्याता और संस्था प्रधान बाहर है, मेरे यहाँ प्रार्थना पत्र दिया और उनका तबादला नहीं हुआ तो बताए, उसका चौबीस घंटे में तबादला करा देंगे। तो ये ऐसी बात है। अब देखिए ये चीज़ें मैं तो समझता हूँ गलत है, क्योंकि सारे ही शिक्षक लक्ष्मणगढ़ से नहीं है, सीकर से नहीं है, सीकर के बाहर भी हमारे जैसे शिक्षक हैं, तो फिर उनका ट्रांसफ़र तो साहब आप नहीं कर रहे और केवल सीकर का ही करना मैं नहीं समझता अच्छी बात है। कल कोई बाड़मेर का बन जाएगा शिक्षा मंत्री, परसों कोई जोधपुर का बन जाएगा, कोई नागौर का बन जाएगा, तो फिर वो वहीं का काम करेगा क्या? औरों का भी करना पड़ता है साहब। अब मंत्री हो खाली एमएलए नहीं हो, मंत्री नहीं पूरे प्रदेश के मंत्री हैं, तो उनकी नज़र में सभी जिलों के लिए समान नज़र होनी चाहिए, बट है नहीं। और पाँच हज़ार तृतीय श्रेणी शिक्षक अन्य जिलों से आना चाहते हैं लक्ष्मणगढ़ के, और टोटल मैंने अभी जैसे आपको आंकड़ा बताया सात से आठ हज़ार है। तो ये स्थिति अब देखते हैं कि इसमें कब तक, दो महीने जैसे इसमें टाइम लगभग लगने के आसार हैं, दो महीने का समय लगेगा, उसके बाद ही ट्रांसफ़र शुरू हो पाएंगे, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें इसमें देखनी पड़ेंगी और फिर शिक्षा मंत्री जी के ऐसे बयान तो आसानी से चीज़ें पचेंगी नहीं किसी भी सरकारी शिक्षक को। बाकी देखते हैं कि कब तक इसमें लेटेस्ट अपडेट आती है, दो महीने के आसपास का समय है, और जो भी ऑथेंटिक जानकारी आएगी तो मैं आप तक पहुंचा दूंगा वीडियोज़ और कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, नमस्कार।